हेलो गाइस, होप आप सभी ठीक होंगे। तो आज हम बात करते हैं सीड्स के बारे में, जो आप seed selection करते वक्त ध्यान में रखने की जो बात होती है। वैसे बेसिकली सीड होता है चार टाइप का, nuclear seed, breeder seed, foundation seed और सर्टिफाइड सीड। पर हमारे पास जो अवेलेबल होता है वो है सर्टिफाइड सीड। इसके बाद जो मार्केट में आप मिलता है नॉर्मली वो है सर्टिफाइड सीड, और वहाँ पे जो ग्रीन कलर का पीछे में जो लिखा हुआ रहता है वो ट्रूथफुल लेवल जो होता है उसको आप ध्यान में रखना चाहिए जब आप परचेस करता है सीड, क्योंकि वहाँ पे उसका पूरा डिटेल्स होता है जो वो कौन सा वैरायटी का है, डेट एक्सपायर, और आप हर चीज़ को जितना हो सके ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और ये जो सीड होता है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है एग्रीकल्चर का पार्ट का, जो कि आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब आपका सीड अगर हेल्दी ना हो तो आप आगे जाके बहुत ही प्रॉब्लम होगा। जो आपका मेहनत है, जितना आप एग्रीकल्चर जो आप प्लांट किया है, जो भी वहाँ में फील्ड में जो मेहनत किया है, जो आपका इन्वेस्ट किया है, सब वेस्ट हो जाएगा। उससे अच्छा है कि इसलिए आप सीड को हमेशा कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए, सीड को अच्छी क्वालिटी का सीड लीजिए हमेशा। और अगर आप लोकल सीड भी यूज़ करते हो तो लोकल सीड को भी हमेशा सीड ट्रीटमेंट कीजिए, जितना हो सके सीड ट्रीटमेंट, फंजीसाइड से सीड ट्रीटमेंट करके इसके बाद वहाँ पे प्लांट कीजिए। जेनेटिक प्योरिटी इसलिए इम्पोर्टेंट है कि वो अपना पेरेंट्स का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो कितना कैरी करता है, जो फिनोटाइप है वो कितना कैरी करता है पेरेंट्स का, वो शो करता है। और नेक्स्ट ये फिजिकल प्योरिटी। फिजिकल प्योरिटी का इम्पोर्टेंस ये है कि ये आपको शो करता है कि वो जो सीड पैकेट जो है आपके वहाँ पे, तो वहाँ पे सीड कंटेंट जो है वो कितना प्योर है, वहाँ पे कुछ दूसरा चीज़ मिक्स है नहीं है, दूसरा सीड मिक्स है नहीं है, वो चीज़ को आपको शो करता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं 98% सीड है, प्योर है जो कि, और 2% जो होता है इनर्ट मैटर हो सकता है, जैसे कि आपको वीड्स का सीड हो गया। आप जब भी मार्केट में सीड लेने जाए तो जर्मिनेशन रेट ज़रूर अच्छे तरीक़ा से देखिएगा, क्योंकि जो जर्मिनेशन रेट है वो डिटरमाइन करता है कि आपका सीड कितना अच्छे तरीक़ा से वो ग्रो करेगा। और आते हैं वैरायटी पे, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर है जब आप सीड बाय करने जाए तो, क्योंकि वैरायटी जो होता है आपको उसका बारे अगर नॉलेज ना भी हो तो आप गूगल कर सकते हैं। वो वैरायटी जब आप सर्च करेगा तो वो वैरायटी कौन सा टाइप का वैरायटी है, आपको वो ड्राउट रेसिस्टेंट है ना विंटर जो फ्रॉस्ट रेसिस्टेंट है ना सलाइन रेसिस्टेंट है, ये सब चीज़ को आपको पूरा इन्फॉर्मेशन वहाँ पे गूगल में मिल जाएगा। और अर्ली वैरायटी है और आपका हाई यील्डिंग वैरायटी है, बहुत टाइप का जो वैरायटी रहता है। तो आप वहाँ पे लिखा नहीं होगा, बस वैरायटी का नाम होगा तो उसको आप गूगल कर लीजिए तो वहाँ पे आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। तो आप वहाँ से चूज़ कर सकते हैं कि आपको कौन सा प्लांट, किस किस टाइप का प्लांट, आपका सॉइल कंडीशन के हिसाब से आप वो वैरायटी चूज़ करके आप लगा सकते हैं। तो आपका प्लांट बहुत ही सुंदर तरीका से निकलेगा और जो अर्ली वैरायटी आप लगाएगा तो आपका अर्ली हार्वेस्ट होगा। फिर आता है डेट ऑफ पैकेजिंग और वैलिडिटी कब एक्सपायर होगा। आपका जब ये वैलिडिटी पार होने के बाद भी जर्मिनेट ज़रूर करेगा, पर हमेशा ध्यान में रखिए, जो वैलिडिटी पार हो जाने के बाद जो सीड रहता है उसको आप जब ग्रो करेगा वो ज़रूर ग्रो होगा, पर जर्मिनेशन रेट भी बहुत कम हो जाएगा और जो वो वायबल नहीं होगा सीड, जो जो आपका डिजीज़ रेजिस्टेंट नहीं होगा, डिजीज़ होने का चांसेस ज़्यादा रहेगा, क्योंकि जो सीड ट्रीटमेंट किया हुआ वो ख़त्म हो जाएगा, जो कि इफ़ेक्टिव नहीं होगा। तो इसलिए हमेशा वैलिडिटी को भी ध्यान में जैसे भी रखिए।